हेलो स्टूडेंट, नमस्कार, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel RPSC ADDA पर। और गाइस, सहायक सांख्यिकी अधिकारी वालों विद्यार्थियों के लिए सेशन विशेष रूप से होने वाला है। थंबनेल स्पेशली इसलिए बनाई है कि सबसे बड़ा जो मोटिवेशन होता है वो पैसा ही होता है। और अगर आपको लगता है कि एक ऐसी तैयारी हम कर लें जहां पे हमको five day in a week मिलता है और हर पाँच पाँच सालों में प्रमोशन मिल जाते हैं और हमारी सैलरी जो है वो आफ्टर प्रोबेशन अगर साठ हज़ार रुपये महीने हो जाती है, साठ भी नहीं है एक्चुअल में तो सिक्सटी फोर थाउजेंड है, तो मुझे लगता है उससे बेहतर और कुछ भी नहीं हो सकता है। बस थोड़ी सी तैयारी करने की ज़रूरत है। केवल बस आप सिलेक्शन से सौ प्रश्न ही दूर हो ना। इस एग्जाम में सीईटी होने वाला है, है ना, ना इस एग्जाम में अलग अलग स्टेजेस हैं, प्री है, मींस मींस है, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला, ना कोई स्किल टेस्ट होने वाला है, ना कोई टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। सीधा आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होके आपकी सीधी भर्ती हो जाएगी। तो प्रक्रिया बहुत आसान है, पोस्ट बहुत बड़ी है, सैलरी बहुत अच्छी है, काम बहुत कंफर्टेबल है। हमारे जो स्टूडेंट हैं काफी सारे लगे हुए हैं, अभी अभी हमारे जो एक मैम थे वो लगे हुए थे आ, उदयपुर में ही जो इरिगेशन ऑफिस है वहां पे वो लगे हुए हैं। तो अलग अलग डिपार्टमेंट में पोस्टिंग जो है वो आप लोगों को मिलती है। तो चलिए सेशन को जल्दी से स्टार्ट करता हूं। और आ, क्या रहती है सैलरी बात करेंगे हम लोग, प्रोबेशन पीरियड से पहले क्या रहती है ये बात हमने पहले भी करी थी। आज थोड़ी सी डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ में मैं आप लोगों के सामने आया हूं ताकि थोड़ा सा एक आइडिया आप लोगों को लग जाए कि कहां पे कितना क्या क्या होता है। ओके गाइज, अगर आप तैयारी कर रहे हैं एएसओ एग्जाम की, चाहते हैं एएसओ का कंटेंट एमसीक्यूज पीडीएफ आप लोगों को रेगुलर बेसिस पे मिलता रहे, तो आप सभी के लिए हम लोगों ने एक WhatsApp ग्रुप बना दिया है। हमारी तरफ से हम कंटेंट फ्री में डालते ही रहते हैं और आपके लिए खास क्या है कि चैट यहाँ ओपन रहती है, तो आप सब विद्यार्थी जो कि एएसओ की तैयारी कर रहे हैं आपस में बातचीत कर सकते हैं, क्वेश्चन पे डिस्कशन कर सकते हैं। ये सब आप सभी के लिए है। समय आपके पास में अच्छा खासा है। एक किताब बहुत जल्दी आप सभी के सामने आने वाली है, लगभग दस दिन का समय इसमें और लगेगा, जिसमें बिल्कुल लेटेस्ट डेटा जो है वो आपको नजर आएगा, चाहे वो राजस्थान का हो चाहे वो भारत का हो। तो सामान्य ज्ञान और स्टैटिस्टिक्स, इकोनॉमिक्स, मैथमेटिक्स सारा ही पोर्शन इस बुक में अवेलेबल होगा। चमन प्रकाशन की किताब है, बहुत जल्दी ये मार्केट में आपको मिलने वाली है, तो बस आप इस किताब का जो है वो इंतजार कर सकते हैं। मैं वीडियो थोड़ा सा लेट बना रहा हूं, समय नहीं मिल पाया, दो दिन हो चुके हैं। दस तारीख को ही ये नोटिफिकेशन आ चुका था जहां पे आरपीएससी ने ये कह दिया था कि भैया जो फॉर्म भरने की डेट है, हालांकि मुझे थोड़ा सा मिसमैच लग रहा है इस फॉर्म की डेट अभी या तो अगर वैकेंसी अभी डिक्लेयर करी थी तो एग्जाम भी अभी तीन चार महीने में करा देना चाहिए था। अगर लेट करना ही था तो अब क्या पता हो सकता है कि अभी इलेक्शन आ रहे हैं तो वहां पे थोड़ा सा प्रलोभन देने के लिए एक बार वैकेंसी निकाल दी, फॉर्म भरवा दिए। तो वैकेंसी निकालने के बाद में फॉर्म आप अब, अब अभी भर रहे हैं, भरवा रहे हो, और एग्जाम अगर आप एक साल बाद ले रहे हो तो वो थोड़ा सा मुझे मिसमैच लग रहा है। जो विद्यार्थी छह महीने बाद जागेंगे या आठ महीने बाद जो ये वीडियो देखेंगे उनको लगेगा कि ओहो अब तो हम कुछ कर ही नहीं सकते, फॉर्म की डेट तो निकल चुकी है। तो मुझे थोड़ा सा सिस्टम इसका हालांकि समझ में नहीं आया, बट क्या करें, सिस्टम तो सिस्टम है, उसे फॉलो करना ही पड़ेगा हमें, है ना। तो बस यहाँ पे यही सब डिटेल इन्होंने दे रखी है कि जो नोटिफिकेशन इन्होंने पांच तारीख को जो है वो लागू किया था, है ना, और किसी तकनीकी कारणों की वजह से पंद्रह तारीख है। तकनीकी कारण तो क्या होंगे, हो सकता है विद्यार्थी अभी सीईटी में लगे हुए हैं तो उनको ज़्यादा इंपॉर्टेंस इसकी नहीं लग रही है, तो फॉर्म नहीं भरा होगा। तो मेरा आप सभी से ये निवेदन है, क्वालिफिकेशन पे वीडियो हम लोग ऑलरेडी बना चुके हैं। अगर आपने एमएससी कर रखा है मैथमेटिक्स में, एमएससी कर रखा है स्टैटिस्टिक्स में, एमए कर रखा है इकोनॉमिक्स में, एमकॉम कर रखा है कॉमर्स में, तो आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं। अगर ये सारी क्वालिफिकेशन में से एक भी क्वालिफिकेशन अगर आप आ, आ, उसमें आ रहे हैं आप, तो ये फॉर्म एक बार भर के रख दो। तैयारी तो मुझे पता है सीईटी कर रहे होंगे, कोई शिक्षक भर्ती कर रहा होगा, लेकिन एक बार फॉर्म भर के रख दो ताकि क्या पता जब एग्जाम देना पड़े तो ये ना सोचना पड़े कि काश हम इसका फॉर्म भर देते हैं, क्योंकि rajasthan GK same to same है, पचास नंबर का पोर्शन बिल्कुल सेम टू सेम है। दो सब्जेक्ट और पढ़ने हैं आपको, वो एक सब्जेक्ट इकोनॉमिक्स है और एक सब्जेक्ट आपका स्टैटिस्टिक्स है। तो थोड़ी सी मेहनत करके, थोड़े से एफर्ट्स लगाकर इसमें सिलेक्शन आसानी से पाया जा सकता है, है ना। तो चलो मैं सीधा जो है वो मुद्दे पे आता हूं आप सभी के लिए। एक बात और अनाउंसमेंट आप सभी के लिए करना चाहता हूं मैं, क्योंकि एएसओ में हमारी जो क्लासेस है, जो नया बैच है वो स्टार्ट होने ही वाला है, लेकिन हमने हमारा पूरा कंटेंट ऑलरेडी डाला हुआ है, है ना। तो जो भी विद्यार्थी चाहते हैं तैयारी करना या RPSC ADDA का कंटेंट देखना चाहते हैं, इकोनॉमिक्स पूरी मैंने ही पढ़ाई है और स्टैटिस्टिक्स जो है वो खुद जो असिस्टेंट प्रोफेसर हैं डॉक्टर सागर सावरिया, उन्होंने पढ़ा रखी है। और अब जो नई स्टैटिस्टिक्स है वो खुद जो असिस्टेंट प्रोफेसर हैं डॉक्टर सीपी सर, वो पढ़ाने वाले हैं। तो एक टीचर की स्टैटिस्टिक्स मतलब पूरा सिलेबस रिकॉर्डेड तो है ही, लाइव भी आपको इसी क्लास में मिलने वाला है, ये बात आप विशेष रूप से ध्यान रखना। तो आप सभी को मैं विशेष रूप से केवल दो दिन का समय दे रहा हूं, दो दिन का समय दे रहा हूं। दो दिन में क्या होगा बहुत ध्यान से देखो। एएसओ के लिए हमने क्या कर दिया है, ध्यान से देखिए, rajasthan aso के लिए कोर्स एक रुपए में हम आपको दे रहे हैं। अब आप सोच रहे होंगे सर ये एक रुपए में कोर्स कैसे मिल रहा है। ये एक रुपए में जो कोर्स मिल रहा है इसकी वैलिडिटी एक दिन की है केवल, ध्यान रखना, और ऑफर ये दो दिन का है। तो जब मैं आज इस वीडियो को बना रहा हूं तो आपके पास में दो दिन का समय है। दो दिन आप पूरा कंटेंट देख लो, अच्छी तरीके से चेक कर लो, नोट्स हैं, बाइलिंगुअल वीडियोस हैं, सब कुछ अवेलेबल है या नहीं है। लगता है कि हाँ हमारे काम की चीज है, इससे हमारा सिलेक्शन हो सकता है। लाइव क्लासेस भी हम बहुत जल्दी इसी बैच में स्टार्ट कर देंगे, तो मुझे लगता है आप इस कोर्स पे जा सकते हैं, है ना। परचेस कुछ भी नहीं करना, एक रुपए में ही आपको परचेस करना है। ये आप सभी के लिए इंफॉर्मेशन है। अब आइए सीधा मुद्दे पे आते हैं कि हमारा मुद्दा क्या है, सैलरी सर कितनी रहने वाली है। तो ये आप देख सकते हैं कि आपकी जो सैलरी है वो रहती है कितनी, वो आपकी रहती है salary before probation after probation अलग अलग डेटा आप सभी के सामने है। ठीक है गाइस, तो फिक्स पे आपकी कितनी रहती है, छब्बीस हजार पांच सौ। दो साल का आपका प्रोबेशन पीरियड होता है। हालांकि ये फिक्स सैलरी नहीं आती है, इसमें कुछ अमाउंट कटता है, कुछ जी जीपीएफ का कटता है और एक आरजीएचएस का कटता है। तो लगभग आपके पास में पच्चीस हजार रुपए के आसपास सैलरी आती है, पंद्रह सौ रुपये आपका कट जाता है। ओके, तो यहां तक तो ठीक है, यहां तक थोड़ा सा स्ट्रगल फिर भी होता है, लेकिन आप यहां पे आ जाओ सीधा, जो इसका जो सेकंड वाला पार्ट होता है उस पे आ जाओ, ये सबसे इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। ओके गाइस, अब बात करते हैं सबसे मेन मुद्दे की, और वो है आफ्टर प्रोबेशन सर सैलरी कितनी रहने वाली है। तो आप देख सकते हैं बेसिक सैलरी जो आपकी रहेगी, ये एक्चुअल में अभी जो प्रेजेंट में वर्क कर रहे हैं ये डेटा वहां से लिया गया है। पे स्लिप भी थी हमारे पास में, बट उसको हमने नहीं लगाया for the reason of privacy. Basic salary आपकी 37,800 है, डीए आपको मिलता है 50% तो 18,900 है, और एचआरए डिपेंड करता है सिटी पे। नॉर्मली जो बड़ी बड़ी सिटीज होती है, जैसे जयपुर की बात करो तो 20% है और उदयपुर की बात करो तो 10% है। हम मान रहे हैं एचआरए आपको 20% मिलेगा, तो ग्रॉस सैलरी आपकी 64,260 हो जाती है। इसमें भी आपका एसआई कटता है, जीपीएफ कटता है, है ना, आरजीएचएस कटता है, सब कुछ कटने के बाद भी आराम से बैठे बैठे आप सभी को साठ हजार रुपए मिल जाते हैं। तो सब कुछ डिडक्ट होने के बाद सिक्सटी थाउजेंड की सैलरी मिल रही है और बहुत व्हाइट कॉलर आपकी जॉब होने वाली है, बहुत रिलैक्सेशन है। तो मुझे लगता है इस वैकेंसी को मिस नहीं करना चाहिए आप सभी को। ओके गाइस, तो आप तैयार हो जाइए, आपको दोनों ही पोर्शन हम लोग अवेलेबल करवाएंगे, जीके भी अवेलेबल करवाएंगे और साथ में आपको कॉमर्स वाला जो पोर्शन है वो भी अवेलेबल करवाएंगे। स्टैटिस्टिक्स मैं बता चुका हूं आपको, जो पढ़ा रहे हैं वो सीपी सिंह चौहान सर पढ़ा रहे हैं, आ, जो काफी समय से रिसर्च कर रहे हैं, काफी लोग इनके अंडर में पीएचडी कर चुके हैं, एमएससी हैं, PhD assistant professor department of mathematics and statistics, मतलब जो पीजी है इनकी वो पीजी एमएससी मैथ्स में भी है और स्टेट्स में भी है। तो आप सोच सकते हैं कैलकुलेशन जो है वो कितनी अच्छी होगी। तो आपके काम की यही फैकल्टी है, बाकी पे मैं फोकस जो है वो नहीं कर रहा हूं। बाकी आप जानते ही हैं कि रिजल्ट हम लोग काफी सारे दे ही चुके हैं और संगणक में भी काफी सारे रिजल्ट दिए हैं। फाइनल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद एक लिस्ट जो है वो हम आप सभी के सामने लेकर आएंगे, है ना। तो होप सो ये वीडियो आप सभी के लिए एक मोटिवेशन वीडियो रहा होगा कि हाँ हम कैसे तैयारी कर सकते हैं। जैसा मैंने आपको बताया था कि फीस हम लोगों ने पहले वन ट्रिपल नाइन थी, उसको बढ़ा के जो है वो अब टू ट्रिपल नाइन जो है वो फीस कर दी है। जो भी स्टूडेंट जुड़ना चाहता है जुड़ सकते हैं। ये फीस धीरे धीरे और आगे बढ़ने वाली है जैसे ही इसमें लाइव क्लासेस चालू हो जाएगी। मोस्ट ऑफली लाइव क्लासेस हम लोग मंडे से प्लान कर रहे हैं, तो जो भी स्टूडेंट प्लान कर रहा है जल्दी से कर लो, यह मौका आप लोगों को फिर नहीं मिलने वाला है और आप लोग सिस्टमेटिक तरीके से अपनी तैयारी को शुरू कर सकते हैं। बाकी और कोई भी डिटेल चाहिए तो आप ले सकते हैं। बाकी अलग अलग कोर्सेज भी चल रहे हैं, आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड कॉमर्स का, एएसओ का, जेवीएनएल जूनियर अकाउंटेंट का, सारे ही कोर्स चल रहे हैं ताकि आप अपनी तैयारी को अच्छे तरीके से कर सके। कोई डाउट है, कोई समस्या है तो इस नंबर पे आप हमें कॉल या मैसेज करके अपनी इंक्वायरी को जनरेट कर सकते हैं। टेलीग्राम पे रेगुलर बेसिस पे आपके लिए एमसीक्यूज हम डाल रहे हैं ताकि आपकी तैयारी बहुत ही बढ़िया तरीके से हो सके। और अगर आप तैयारी कर रहे हैं rajasthan में होने वाली सीईटी एग्जाम की, तो इस शनिवार शाम को छह बजे मैं मिलूंगा आप सभी से, जहां पे लगातार पूरी इंडियन इकोनॉमी के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं चार पांच वो मैं करवाने वाला हूं। तो काफी लंबी वो मैराथन आप सभी की रहने वाली है। तैयार हो जाइए आप सब सभी, सभी मैराथन के लिए और मजा आने वाला है काफी ज्यादा। कॉमर्स के स्टूडेंट हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना ताकि हर एक इंपॉर्टेंट वीडियो आप सभी के पास में आती रहे। थैंक यू सो मच मेरे साथ में इस सेशन में बने रहने के लिए। मिलता रहूंगा कुछ ऐसे ही इंपॉर्टेंट सेशन के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।